साल 2024 में महाशिवरात्रि कब है? 8 या फिर 9 मार्च को। बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको ये कंफ्यूजन दूर करने वाली हूँ। आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी कि साल 2024 में महाशिवरात्रि कब है, सही तिथि क्या है, पूजा का शुभ मुहूर्त क्या होने वाला है, व्रत के पारण का समय और महाशिवरात्रि के दिन क्या करें और क्या ना करें, भूल कर भी कौन सी चीज़ों को आपको इस दिन छूना नहीं है। भोलेनाथ को इस तरीके से इस चीज़ों को चढ़ाने से आप तुरंत प्रसन्न कर सकते हैं। और यह जो चीज़ें हैं मैं आपको आज बताऊंगी, इन्हें भूल कर भी भोलेनाथ को ना चढ़ाएं, क्योंकि वह क्रोधित हो सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी को आपके अपने चैनल Priyanka with suvichar पर। दोस्तों, अगर आप भोले बाबा के सच्चे भक्त हैं तो तुरंत आकर कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए हर हर महादेव, ताकि आपके पूरे परिवार के ऊपर महादेव का आशीर्वाद सदा सर्वदा बना रहे। और वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कीजिए और पास वाला बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा। देखिए, महाशिवरात्रि फाल्गुन मास की कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को मनाई जाती है और मान्यता है कि महाशिवरात्रि पर शिवलिंग की उत्पत्ति हुई थी। भगवान विष्णु और भगवान ब्रह्मा ने शिवलिंग की पूजा भी की थी। धार्मिक ग्रंथों में इस बात की पुष्टि भी होती है कि दोस्तों, इस दिन भगवान शिव और माता पार्वती का विवाह हुआ था। हिंदू धर्म शास्त्रों में महाशिवरात्रि का विशेष महत्व है। इस दिन भोलेनाथ और माता पार्वती की विधि विधान से पूजा की जाती है। हिंदू पंचांग के अनुसार महाशिवरात्रि का दुर्लभ संयोग बनने जा रहा है साल 2024 में और इस दिन शुक्र प्रदोष व्रत भी रखा जाएगा, जिससे आने वाली महाशिवरात्रि का महत्व और भी कई गुना बढ़ जाता है। इस दिन निश्चित काल में अगर आप भगवान भोलेनाथ की सही तरीके से पूजा विधि करते हैं तो कोई भी मनोकामना मांगने पर तुरंत पूर्ण होती है, क्योंकि इस दिन की गई कोई भी क्रिया साधना कभी खाली नहीं जाती। यह दुर्लभ भी संयोग के साथ इस बात की जो महाशिवरात्रि है वह आ रही है। और आइए अब जानते हैं कि साल 2024 में महाशिवरात्रि सही तिथि क्या है, इसका शुभ मुहूर्त, पूजा विधि और इस दिन आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है। लेकिन यह बताने से पहले एक बार फिर से मैं आप सभी से निवेदन और अनुरोध करती हूँ, वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब तुरंत कर लीजिए, क्योंकि आप सभी को पता है कि आपके निजी जीवन में जुड़ी हर समस्या का समाधान हर रोज़ बिल्कुल मुफ्त में अपने चैनल पर लेकर आती हूँ। और व्रत पर्व से जुड़ी हर बारीक से बारीक जानकारी को बिल्कुल सटीक शब्दों में आप तक पहुंचाती हूं। देखिए, महाशिवरात्रि जो है साल 2024 में 8 मार्च शुक्रवार के दिन पड़ने जा रहा है। चतुर्दशी तिथि आरंभ होगी 8 मार्च को रात्रि नौ बजकर पाँच मिनट पर। चतुर्दशी तिथि का समापन होगा 9 मार्च को सायंकाल छः बजकर एक मिनट पर। भगवान शिव की पूजा करने का विशेष महत्व इस दिन होता है। प्रदोष काल में अगर पूजा करते हैं तो यह और भी ज़्यादा फलदायी होती है, इसलिए 8 मार्च को ही महाशिवरात्रि का पर्व इस साल मनाया जाएगा। निषेध काल पूजा का समय होगा 9 मार्च सुबह बारह बजकर चार मिनट से लेकर के बारह बजकर पाँच मिनट तक महाशिवरात्रि व्रत का पारण होगा। 9 मार्च सुबह छः बजकर सत्ताईस से सायंकाल तीन बजकर दो मिनट तक महाशिवरात्रि व्रत की ऐसी मान्यता है दोस्तों की माता पार्वती से भगवान शिव को पाने के लिए इस दिन कठोर तपस्या की थी और महाशिवरात्रि के दिन माता पार्वती की तपस्या सफल हुई थी। उनका विवाह भगवान शिव के साथ संपन्न हुआ था। महाशिवरात्रि का पर्व महिलाओं के अखंड सौभाग्य की प्राप्ति के लिए ही रखा जाता है। महाशिवरात्रि के दिन सूर्योदय से पूर्व उठे और भगवान शिव और माता पार्वती को प्रणाम कीजिए, पूजा का संकल्प लीजिए। इसके बाद गंगा जल मिलाकर पानी में स्नान कीजिए। इसके बाद कोई भी नया वस्त्र पहन करके धारण करके सूर्योदय को जल अर्घ अवश्य दीजिएगा। इसके बाद पूजा स्थल पर एक चौकी या लाल कपड़ा या वस्त्र बिछाइए और माता भगवान शिव और माता पार्वती दोनों की प्रतिमा को स्थापित कीजिए। फिर व्रत का संकल्प लेकर भगवान शिव को पंचामृत के स्नान कराएं और ओम नमः शिवाय का जाप करें। भगवान शिव को सफ़ेद चंदन से तिलक कर भस्म, धतूरा, चंदन, पुष्प, धूप, दीप अर्पित कीजिए। इसके बाद महाशिवरात्रि vrat katha का पाठ या फिर श्रवण जरूर कीजिएगा। शिव मंत्रों का जाप करके आरती करें। महाशिवरात्रि के दिन रात्रि के चारों पहर शिव पूजन करना लाभकारी होता है। इसके बाद महाशिवरात्रि के व्रत की कथा का पाठ जरूर कीजिएगा दोस्तों, या फिर श्रवण कीजिएगा। रात्रि के पहले पहर में दूध और दूसरे पहर में दही, तीसरे पहर में घी और चौथे पहर में शहद से भोले बाबा का अभिषेक कीजिएगा। अच्छा, एक बात का विशेष रूप से ध्यान रखिएगा कि फलाहार और रात्रि में उपवास करिएगा। शिवरात्रि के रात में कभी भी सोना नहीं चाहिए। इस रात को लोगों को रात्रि में जागरण अवश्य करना चाहिए और अगले दिन व्रत का पारण करना चाहिए। अब बात करते हैं महाशिवरात्रि के दिन क्या करें और क्या ना करें। धार्मिक मान्यता के अनुसार महाशिवरात्रि के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान करने के बाद महादेव को जल और दूध अर्पण कर शिव मंत्रों का उच्चारण करना चाहिए। सबसे ज़्यादा शुभ होता है। शास्त्रों के अनुसार महाशिवरात्रि का व्रत फलाहार जरूर करना चाहिए। महाशिवरात्रि की रात ध्यान में लिए बहुत ही शुभ मानी जाती है। इस दिन रात्रि काल में ध्यान जरूर लगाना चाहिए। इस दिन तामसिक भोजन का सेवन नहीं करना चाहिए और देर तक नहीं सोना चाहिए। इस दिन किसी का अपमान नहीं करना चाहिए। किसी के प्रति गलत विचार मन में ना आने दे। शिव जी की पूजा के कुमकुम का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। शिव जी को केतकी के फूल और टूटे हुए अक्षत भी नहीं चढ़ाने चाहिए। शिवरात्रि के दिन शिव को बेलपत्र चढ़ाते समय ध्यान रखें कि बेलपत्र में तीनों पत्ते पूरे हो, बेलपत्र का कोई भी पत्ता खंडित ना हो, कटा फटा ना हो। साथ ही बेलपत्र चढ़ाते समय इनका चिकना भाग शिवलिंग से स्पर्श करना चाहिए और इस प्रकार से आपको शिवलिंग पर यह बेलपत्र अर्पित करने चाहिए। दोस्तों, आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। कृपया करके निवेदन है आपसे कि चैनल को सब्सक्राइब और पास में बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको अपने निजी जीवन से जुड़ी हर समस्या का समाधान बिल्कुल मुफ्त में मिल सके। और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि सबसे पहले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। कमेंट में एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर लिखिएगा। हर हर महादेव।